So hello guys, I am Techno Miners and you are watching Techno Miners Study Cave. So guys, आज की इस video में हम आपके साथ है Html की कोडिंग के साथ और आपको ये दिख रहा है Html में हमने आपको पिछली video में बताया था इमेज कैसे आप मार्की टैग के थ्रू आप उसे मूव कर सकते हैं। अगर आपने वो video नहीं देखी है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, आप वहां जाके देख सकते हैं। सो आज हम आपको एक नए टैग के बारे में बताएंगे जो है font tag. Font tag से क्या होगा, आप उस font tag से अपनी इमेज को कलर कर सकते हैं, उसे मूव कर सकते हैं, उससे आप पैराग्राफ भी लिख सकते हैं। I think वो आई I mean mean, वो पैराग्राफ को ही इन्हांस करने के लिए होता है font tag. तो सबसे पहले हम जानते हैं पैराग्राफ टैग क्या होता है। सो पैराग्राफ टैग में सिंपल आपको पैराग्राफ ही लिखना होता है। सो हम यहाँ हाई दे हटाते हैं और यहाँ पे हम स्पेस देते हैं, इसको पहले मिटा देते हैं। फिर यहाँ लिखते हैं हम पहले टैग, फिर पी पैराग्राफ टैग के लिए, then फिर हम यहाँ पे लिखते हैं we had reached thirty eight subscribers. ये हम इसे पैराग्राफ में तो इसमें एक स्पेस दे के फिर यहाँ पे एक और लाइन ऐड कर देते हैं, इससे ये पैराग्राफ में हो जाएगा। सो ये इस साइड हम लिखते हैं let suppose please like and subscribe our channel. Okay, so हमने यहाँ पे एक पैराग्राफ लिख लिया है। Then अब इस पैराग्राफ को हम क्लोज करेंगे। हमने आपको बताया था एक क्लोजिंग टैग देना बहुत ज़रूरी है। सो ये यहाँ पे पी है और यहाँ पे हम इस साइड क्लोज कर देते हैं, वरना नीचे साइड इमेज भी आ जाएगी तो वो गड़बड़ हो सकता है। सो यहाँ पे पैराग्राफ टैग क्लोज हो गया। Then हमने रिफ्रेश किया एंड ये पैराग्राफ भी इसके साथ मूव होते आ रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे इसके साथ मूव कर रही इमेज के साथ यहीं पे। सो then अब हम आगे चलते हैं। Then अब हम आपको font tag के बारे में बताएंगे जो यहाँ पे मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सो यहाँ पे हमने लिखा F O N T font tag. फिर उसके बाद हम font tag में यहाँ पे ये फॉन्ट लिखा हुआ है। सो then अब हम यहाँ पे आपको एक और नया टैग बताते हैं। यहाँ साइज़ लिखते हैं। यहाँ इस Font size से आपका जो पैराग्राफ में आपने जो भी लिखा है उसकी साइज़ इंक्रीज हो जाएगी। हम सपोज हमने यहाँ पे थ्री हंड्रेड लिख दिया तो थ्री हंड्रेड आपकी यहाँ पे साइज़ बढ़ जाएगी। Then अब हम यहाँ Font size को भी क्लोज कर देते हैं, क्लोजिंग टैग। फिर then हम रिफ्रेश करते हैं एंड then आप देख सकते हैं Font size बड़ा हो चुका है। ओ, यहाँ पे हमें अपनी लाइक की स्पेलिंग गलत दिख गई, हम यहाँ लाइक सही लिखते हैं और आप भी इस video को एक लाइक कर दीजिए।
देन रिफ्रेश किया। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे स्पेलिंग सही हो गई है और यहाँ font font size भी बड़ा हो गया है। देन चलिए अब इसमें कुछ और क्रिएट करते हैं। हम आपको बहुत ही छोटे छोटे से बता रहे हैं। देन हम आपको इमोजी भी इसमें लगा के दिखाते हैं। विंडो प्लस सेमी कॉलन से इमोजी खुल सकता है। एंड यहाँ पे लग गई इमोजी, आप देख सकते हैं बहुत ही क्यूट है। सो देन अब हम आपको एक और चीज़ से इंट्रोड्यूस करवाते हैं जो है C O L O R colour. अब हम इसमें Font size का कलर लगाएंगे। अब फॉन्ट हो गया इस फॉन्ट में, अब हम आपको कलर लिखा लगाना सिखाएंगे इस पैराग्राफ में। सो सपोज हमने यहाँ पे रेड लिख दिया, देन हमने इसको सेव किया, देन रिफ्रेश किया और आप देख सकते हैं ये रेड हो गया। तो नाउ गाइस अब हम आपको बताएंगे कि इसका स्टाइल कैसे चेंज करता है, यानी हम इसमें बोल्ड, italic, Underline कैसे करें। सो उसके लिए पहले हम बोल्ड करेंगे और बोल्ड करने के लिए हम B, B for bold tag का यूज़ करेंगे एंड यहाँ पे क्लोज कर देंगे, इस साइड करते हैं, हाँ यहीं पे। फिर यहाँ पे टैग लगाया, फिर क्लोज किया एंड देन बी लिखा एंड फिर उसको टैग से बंद कर दिया। देन रिफ्रेश किया एंड आपका बोल्ड लिखा आ गया। देन हम ऐसे ही यहाँ पे italic लिखेंगे, यहाँ पे आई यूज़ करेंगे, फिर यहाँ पे आई को क्लोज करेंगे आ, इस साइड, देन यहाँ पे क्लोज टैग इस साइड लगा देते हैं, हाँ। Then C T R L plus S and refresh and you have a change. And now last tag इसका Underline टैग। देन यहाँ पे हम गए, इस साइड हमने लिखा U tag, U for underline and यहाँ पे यू फॉर क्लोज किया and then C T R plus S करके हमने रिफ्रेश किया। एक मिनट, यहाँ पे ये छूट गया था, एंड देन रिफ्रेश किया एंड सेव हो गया। देन अब हम आपको एक नई टर्म के बारे में बताते हैं जो स्टाइल ही है। ये Underline, बोल्ड, italic ये था, लेकिन जो कर्सिव राइटिंग और डिफरेंट बोल्ड टाइप की राइटिंग होती है हम वो आपको लिखना सिखाएंगे। तो उसके लिए डिफरेंट फॉन्ट फॉन्ट स्टाइल होता है, तो उसके लिए हम यहाँ माइक्रोसॉफ्ट ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे हमें एक एल्जेरियन मिला है, तो यहाँ पे एल्जेरियन लिखते हैं। फेस, यहाँ पे फेस इज इक्वल टू लिखना ज़रूरी है, कोई भी Font face आप चेंज कर रहे हैं। यहाँ एल्जेरियन लिखा, C T R plus S किया एंड यहाँ चेंज हो गया। आप देख सकते हैं वो बोल्ड में, इसलिए यहाँ पे आपको सही से नहीं दिख रहा। अभी बोल्ड हटा देते हैं, आ, ये हटाया और इसका क्लोज टैग भी हटाया, C T R plus S किया, रिफ्रेश किया एंड आप देख सकते हैं एल्जेरियन टैग बहुत ही अच्छे से यहाँ पे लग गया। ओके नाउ देन अब हम इसमें एक और स्टाइल चेंज करते हैं। उसके लिए पहले माइक्रोसॉफ्ट ओपन करते हैं एंड यहाँ पे एक हमारा फेवरेट है जो एच से है, उसको ढूंढते हैं। हम्म, यही पे तो था, लेट मी चेक गाइस।
ओह मिल गया गाइस, और वो है हेलो सॉलिड italic. सो इसको हम लिखते हैं, ये रहा टैग ऊपर लिख देते हैं ताकि दिख जाए इसका क्या, इसकी क्या स्पेलिंग है। एंड हम फिर यहाँ पे जाते हैं एंड फिर यहाँ पे हम, हाँ इस साइड ये रहा, हाँ तो यहाँ पे हम लिखते हैं अब helio solid italic. Okay guys, so चलिए लिखना स्टार्ट करते हैं इस नोटपैड में। हाँ ये रहा, इस साइड हम अल्जीरियन को मिटाते हैं और यहाँ पे लिखते हैं हेलो सॉलिड italic. Then इसको सेव किया एंड फिर इसको अभी सेव किया एंड रिफ्रेश किया एंड टडा, हमारे यहाँ पे चेंज हो गया। सो गाइस ये बहुत ही इजी था, हमने आपको बहुत ही इजी स्टेप बाय स्टेप से बताया ताकि आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाए। So guys that's for today's video, hope you have enjoyed. Stay productive, stay healthy and let's meet on new video.